नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam class study में। बच्चों के हैं शाम के छः और डेली की तरह आ चुका है हमारा यूपी जीके का प्रैक्टिस सेट नंबर सैंतीस। आज के प्रैक्टिस सेट में आपको लगभग पच्चीस प्रश्न देखने को मिलेंगे। मैं बता दूं आपको यूपी जीके का वही प्रश्न करा रहा हूं जो पिछले किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए और आने वाले समय में आपकी परीक्षा में इन प्रश्नों के पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो आपको यूपी जीके के सभी प्रश्न आपको किसी बुक में नोट कर लीजिए, क्योंकि मैं जितने भी प्रैक्टिस सेट कर रहा हूँ उन्हीं में से आपको यूपी परीक्षा में सारे प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। जब भी आपका प्रश्न हो तो आप कोई भी डाउट हो वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कि यूपी जीके से रिलेटेड आपका जो भी डाउट हो। प्रैक्टिस सेट पसंद आता है तो वीडियो को आप लाइक कर देना, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि यूपी जीके के अलावा hindi जीके जीएस की प्रैक्टिस सेट आपको कराए जाते हैं। अगर वो भी आप नहीं करते हैं तो वो भी आप कर लीजिएगा। जीके जीएस का एक प्रैक्टिस सेट सुबह नौ बजे और शाम को पाँच बजे आता है, जबकि hindi का दो प्रैक्टिस सेट आते हैं, एक प्रैक्टिस सेट दोपहर के बारह बजे और दूसरा प्रैक्टिस सेट रात को आठ बजे कराया जाता है। तो हमारे चैनल पर पूर्णतः आपको प्रैक्टिस सेट करवाए जाते हैं जो यूपी परीक्षा 2023 के लिए आते हैं, तो महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट होने वाले हैं। प्रैक्टिस सेट ये पसंद आता है तो वीडियो को आप लाइक कर देना, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए शुरू करते हैं आज का अपना यूपी जीके का प्रैक्टिस सेट नंबर सैंतीस। तो क्वेश्चन है आपके सामने कि सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय अवस्थित है, तो कहाँ पर स्थित है सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय? तो ये स्थित है मेरठ में। कहाँ पर है? ये मेरठ जनपद में स्थित है सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि निम्न में से कौन सा पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है? तो कौन सा इनमें से पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय? तो ये बी एच यू। कौन सा? बी एच यू वाराणसी का है, ये पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने, कन्हैयालाल माणिकलाल केंद्रीय hindi संस्थान स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है कन्हैयालाल माणिकलाल केंद्रीय hindi संस्थान? तो ये स्थित है आगरा में। कहाँ पर है? आगरा में ये स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि किस राज्य ने 2009-10 में विकलांगों के लिए एक विश्वविद्यालय की स्थापना का निर्णय लिया? तो कहाँ पर लिया था?
सॉरी किस राज्य ने लिया था वर्ष 2009-10 में विकलांगों के लिए एक विश्वविद्यालय स्थापित करने का निर्णय? तो ये लिया था अपने राष्ट्र उत्तर प्रदेश ने। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 205 है आपके सामने कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कर कूट से सही उत्तर चुने। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कूट है जो सही हो जाएगा। कथन है आपका, उत्तर प्रदेश में शिक्षा मित्र योजना ग्रामीण युवा शक्ति को अपने ही ग्राम में शिक्षा द्वारा सेवा करने का अवसर उपलब्ध कराती है, जबकि कारण है मानक अनुसार अध्यापक छात्र अनुपात को बनाए रखना इसका सॉरी उसका उद्देश्य है। तो इनमें से कौन सा कूट है जो सही हो जाएगा? ए और आर दोनों सही हैं और ए की सही व्याख्या आर करता है, बिल्कुल राइट है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने 206 की सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों के प्रतिशत वाला जिला कौन है? तो कौन से जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियां रहती हैं? तो ये रहती हैं सोनभद्र जनपद में। किसमें? सोनभद्र जनपद में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन है? तो कौन सा है सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला, जबकि उसमें पूछा गया था प्रतिशत वाला। तो सर्वाधिक अनुसूची वाला जनपद जिला ये भी सोनभद्र है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन है? तो कौन से जिले में सबसे कम अनुसूचित जनजाति यानी एसटी रहती हैं? तो किसमें रहती हैं? तो ये रहती हैं बागपत में। किसमें? बागपत में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है, तो कौन सी वो जनजाति है जो उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा निवास करती है? तो ये करती है थारू जनजाति। कौन सी? थारू जनजाति। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में कौन सही सुमेलित है ये आपको बताना। एक तो दिया गया जनजाति और एक तो बताया गया उनका निवास स्थान, कौन सी जनजाति है कौन से जनपद में रहती है। तो जो बोक्सा जनजाति है ये बिजनौर में रहती है, ये बिल्कुल सही है। 210 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है आपके सामने, केंद्र सरकार द्वारा प्रदेश की 10 नई जनजातियों को कब सूचीबद्ध किया गया? तो कब सूचीबद्ध किया गया था केंद्र सरकार के द्वारा प्रदेश की 10 नई जनजातियों को? तो इन्हें सूचीबद्ध किया गया था 2003 में। कब? 2003 में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
पहरिया जनजाति निवास करती है, तो कहाँ पर निवास करती है पहरिया जनजाति? तो कौन से जनपद में निवास करती है? तो ये निवास करती है सोनभद्र जनपद में। किसमें? सोनभद्र जन जन जनपद में और पहरिया जनजाति। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस जनजाति में हिंदुओं जैसा वर्ण विभाजन है? तो कौन सी जनजाति में है हिंदुओं जैसा वर्ण विभाजन, ये आपको बताना। तो ये है बुक्सा में। किसमें? बुक्सा जनजाति में है हिंदुओं जैसा वर्ण विभाजन। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल में दिसंबर दिसंबर 2014 में चार नगरों में मेट्रो चलाने हेतु साध्यता अध्ययन एवं विस्तृत प्रोजेक्ट तैयार करने हेतु स्वीकृति दी गई। निम्न में से कौन सा नगर इन चार नगरों में सम्मिलित नहीं है? तो बताना है कि वो 2014 में जो चार नगर सिलेक्ट किए गए थे मेट्रो चलाने के लिए, उनमें से एक जनपद कौन सा नहीं है? तो उसमें ये इलाहाबाद नहीं है, बाकी की आगरा, मेरठ, वाराणसी है, ये सही है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष थे, तो कौन थे यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष? तो यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष आप जानते हैं ये थे पुरुषोत्तम दास टंडन। कौन? पुरुषोत्तम दास टंडन थे यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कर्मा किसका लोक नृत्य है? तो कौन सी जनजाति के द्वारा कर्मा लोक नृत्य किया जाता है? तो ये किया जाता है खरवार जनजाति के द्वारा। किसके? खरवार जनजाति के द्वारा कर्मा लोक नृत्य किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने कि प्रदेश में किस जनजाति में दिवाली को शोक के रूप में मनाया जाता है? तो कौन सी वो जनजाति है जो दिवाली को शोक के रूप में मनाती है? ये जनजाति यूपी में सबसे ज़्यादा है, तो ये है थारू जनजाति। कौन सी? थारू जनजाति है, ये दिवाली को शोक के रूप में मनाती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने कि निम्न में कौन सही सुमेलित है? तो इनमें से कौन सा सही सुमेलित है ये आपको बताना है। तो कौन सा सही सुमेलित फटाफट बताइएगा। ये पिछले क्वेश्चन में बता चुका हूँ कि बुक्सा बिजनौर में रहती है, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने कि निम्न में से कौन सी जनजाति सर्वाधिक जनसंख्या वाली है? तो इनमें से कौन सी वो जनसंख्या है, जन जनजाति है जिनकी जनसंख्या सबसे ज़्यादा है उत्तर प्रदेश में? तो ये है थारू। कौन सी है? थारू है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित जनजातियों में से किसकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? तो पिछले क्वेश्चन में भी मैं बोल चुका था कि उत्तर प्रदेश में किसकी जनजाति, कौन सी जनजाति है जिसकी जनसंख्या सबसे अधिक, तो ये है थारू। ऑप्शन नंबर बी इसका भी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने कि भारत सरकार द्वारा प्रदेश की 10 नई आदिवासी जनजातियों आदिवासी जातियों को अनुसूचित जनजाति के रूप में सूचीबद्ध किया गया। तो कब सूचीबद्ध किया गया था, ये क्वेश्चन मैं पिछले क्वेश्चनों में इसका राइट आंसर बता चुका हूँ। तब पूछा था 10 जनजातियों को, अब पूछा है कौन से वर्ष में। अगर आप लोगों ने एकदम ध्यान से वीडियो को देख रहे होंगे तन मन ध्यान से, तो इसका आपको राइट आंसर पता चल चुका। तो ये किया था भारत सरकार ने 2003 में। कब? 2003 में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति बिजनौर जिले में निवास करती है? तो फिर क्वेश्चन आ चुका हूँ, अभी लगातार दो क्वेश्चन में पूछ चुका हूँ इस क्वेश्चन का आंसर, फिर इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है कि कौन सी अनुसूचित जनजाति है जो बिजनौर जनपद में निवास करती है। तो ये करती है, कौन सी करती है? तो ये करती है बोक्सा। कौन सी? बोक्सा जनजाति। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अवध के नवाबों की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? तो कहाँ पर थी अवध के नवाबों की प्रारंभिक राजधानी? तो इनकी प्रारंभिक राजधानी थी फैजाबाद। कौन सी थी? फैजाबाद थी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि यूपी को समय समय पर दिए गए नामों से संबंधित वर्षों सुमेलित करें तथा कूट से प्राप्त उत्तर का चयन करें। आपको यानी मिलान करना है कि इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। चलिए मिलान करते हैं। क्वेश्चन नंबर 224 का राइट आंसर आपको बताना है। तो जो है यूपी का उत्तर पश्चिमी प्रांत नाम कब था? तो ये था 1836 में। कब? 1836 में था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए का 4। ठीक है, और आप जानते हैं कि जो उत्तर प्रदेश है वर्तमान नाम, तो ये कब से है? तो ये है 1950 से। तो किससे हो जाएगा? 1950 से। तो डी का राइट आंसर हो जाएगा ए। संयुक्त प्रांत नाम कब से है? तो संयुक्त प्रांत जो नाम है तो ये था 1937 में रखा गया था संयुक्त प्रांत नाम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी का दूसरे से मिलान। आगरा और अवध का संयुक्त प्रांत नाम, तो ये था 1870 में, तो इसका हो जाएगा तीसरे से मिलान। तो चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट प्रश्न है आज के प्रैक्टिस सेट का कि चौरी चौरा किस जनपद में स्थित है? तो कौन से जनपद में है चौरी चौरा स्थान?
तो कौन से जनपद में? तो ये है गोरखपुर जनपद में चौरी चौरा स्थान, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो अब आप बताइए आपने हमारे इस यूपी जीके के 25 प्रश्नों के प्रैक्टिस सेट में कितने प्रश्न जो आपने सही किए और आपने कितने प्रश्न जो गलत किए और प्रैक्टिस सेट आपको कैसा लगा। प्रैक्टिस सेट पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर देना। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो तो नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद मेरे प्यारे साथियों।